जय हिंद साथियों, मैं चंदन आपके अपने यूट्यूब चैनल फौजी फोर्स एकेडमी पे स्वागत करता हूं। साथियों, SSC GD 2022 का रिजल्ट आ चुका है और आप लोगों देख लिए भी होंगे और जिनका भी नाम आ गया है फिजिकल की तैयारी कर रहे होंगे। जिनका नाम नहीं आया है उनको बिल्कुल परेशान नहीं होना है। और जो ये सोच रहे हैं जो ये रिजल्ट में गड़बड़ी हुआ, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, अच्छी तरह से आपको समझ में आएगा। और यदि गड़बड़ी हुआ है तो आपको क्या करना है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा। साथियों बता दूं, SSC GD 2022 का जो रिजल्ट आउट हुआ है इसमें बहुत सारे साथियों को ऐसा लगता है जो गड़बड़ी हुआ है, लेकिन हमारे हिसाब से कोई भी गड़बड़ी नहीं हुआ है। बहुत सारे साथियों ऐसे हैं जिनके मार्क्स कम है, लेकिन मार्क्स कम है लेकिन वो नॉर्मलाइज मार्क्स होकर के, रॉ मार्क्स उनका कम था लेकिन नॉर्मलाइज मार्क्स होकर के उनका फाइनल स्कोर जो है उतना हो गया था, जिससे वो क्या कर पाए, मेरिट को क्रॉस कर पाए। एक कैंडिडेट का मैसेज था जो भैया हमारे एक दोस्त का नंबर है, हमारे एक दोस्त का नंबर था, रॉ मार्क्स था 112, हमारे एक दोस्त का नंबर था रॉ मार्क्स 112 यूपी से है, तो वहाँ का कट ऑफ गया है 121। एक कैंडिडेट का मैसेज था जो भैया मेरे एक दोस्त है जिसका रॉ मार्क्स था 112 लेकिन कट ऑफ गया है 121 और उनका जो है उनका जो है सिलेक्शन हो गया। तो बताइए ये कैसे हो सकता है? तो ये तभी हो सकता है साथियों जब नॉर्मलाइजेशन में इनका नंबर बढ़ा हो। कितना नंबर नॉर्मलाइजेशन में इनका 9 नंबर बढ़ा है, तभी जाकर के इनका जो है सिलेक्शन पीईटी के लिए, पीएसटी के लिए हुआ है। तो साथियों यही नॉर्मलाइजेशन का खेला है। हो सकता है उनका नॉर्मलाइजेशन में नंबर बढ़ा है, इसीलिए उनका नाम शो कर रहा है। ऐसा भी हुआ है नॉर्मलाइजेशन में घटा भी होगा, जिसके वजह से हो सकता है किसी का मेरिट नहीं भी बना होगा। तो सभी आदमी सब तरह के बात कहते हैं, बोल, कोई बोलता है गड़बड़ी है, कोई बोलता है धांधली है, पता नहीं क्या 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 सब बोलते रहते हैं। तो उन सभी बातों पे आपको विश्वास नहीं जताना है। चलिए तो आगे बात करते हैं। यदि आपको भी ऐसा लगता है, यदि आपको भी ऐसा लगता है आपके कम नंबर है और आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है, आपका होना चाहिए, तो आप एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाने के बाद आप आरटीआई लगा करके वहां पूछ सकते हो। आरटीआई का फीस एक सौ रुपया होगा, आरटीआई का फीस एक सौ रुपया होगा। एक सौ रुपया लगाने के बाद वहाँ पे आप पूछ सकते हो, अपना जो भी आपका क्वेरी होगा वहाँ पे पूछ सकते हो, वहाँ से आपको जो भी होगा हल आपको मिल जाएगा। चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। आशा करते हैं ये वीडियो आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा। जय हिंद।